अलवर सरस डेयरी चेयरमैन विश्राम गुर्जर के नेतृत्व में saras dairy की विजिलेंस टीम ने बड़ी कार्रवाई करते हुए 9000 लीटर मिलावटी दूध से भरा टैंकर पकड़ा है। दूध का टैंकर का सैंपल फेल होने के बाद नाले में उसे फैला दिया गया है। ये saras dairy में पिछले पंद्रह दिन में दूसरी बड़ी कार्रवाई है। अलवर saras डेयरी में लगातार मिलावटी दूध की शिकायतें मिल रही थी और उपभोक्ताओं को मिलावटी दूध बेचा जा रहा था, लेकिन अब डेयरी में नए चेयरमैन आने के बाद मिलावटी दूध के खिलाफ ये अभियान शुरू किया गया है, जिसके तहत लगातार इस तरह की कार्रवाई की जा रही है। saras डेयरी में करीब 9000 लीटर दूध बहरोड क्षेत्र से दुग्ध समितियों से आया था। saras डेयरी के चेयरमैन विश्राम गुर्जर ने बताया कि सुबह मुखबिर से सूचना मिली, उसके बाद सैंपल की जांच कराई गई, जिसका सैंपल फेल पाए जाने के बाद दूध को नष्ट करा दिया गया।